तो आइए दोस्तों, आज सीखते हैं हम हैंडल के होल करने का सही तरीका क्या होना चाहिए। आ, सबसे पहले उसके लिए स्टेप होता है हमारा, आप अपनी ड्राइंग्स को पढ़कर देख लें कि शटर की जो ओपनिंग है वो लेफ़्ट है या राइट है। अगर उसके बाद आपको कोई डाउट लगता है तो आप अपने सीनियर्स के उसके बारे में पता कर लीजिए। इसके लिए दूसरा स्टेप जो होता है, आप हैंडल की जो पोजीशन होती है शटर के साइड से या ऊपर से या नीचे से, आप उसको चेक कर लीजिए। उसको हो सके तो दो बार चेक कर लीजिए। चेक करने के बाद भी आपको कोई डाउट लगता है तो आप अपने सीनियर्स से ज़रूर बात कर लें। तीसरे स्टेप में आप पेंसिल की हेल्प से उसके ऊपर मार्क कर लीजिए और उसके ऊपर पंच कर लीजिए। जांच ले कि आपके जो होल का निशान है, हैंडल के होल का जो निशान है वो सही जगह पर लगा हुआ हो। स्टेप नंबर फोर में काफ़ी बार शटर्स के ऊपर प्रोटेक्टिव फिल्म लगी होती है, उस फिल्म को उतारने के बाद ही आपने वहाँ पे ड्रिल मशीन की हेल्प से होल करके हैंडल को कस देना है। Thank you.